हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे रहोगे। मेरे पास दोस्तों एक टावर होम थिएटर आया है डबल स्पीकर का। इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों, इसमें कोई भी डिस्प्ले वगैरह नहीं आ रही है। ऑन करने के बाद सेट को कुछ भी इसमें रेस्पॉन्स नहीं मिला। चलिए आपको दोस्तों ऑन करा के दिखाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, स्विच भी ऑन है और लाइट वाला भी ऑन है, ठीक है। और मैं यहाँ से ऑन करता हूँ, देखिए थोड़ा साउंड आता है जैसे ऑन करते हैं, ये देखिए, ठीक है। इसमें इस तरह का साउंड आया, ढिक जैसे, मतलब जैसे होना चाहिए वो हो रहा है, पर लेकिन यहाँ पे कोई भी डिस्प्ले नहीं आ रही, देख सकते हो। तो भाई चलिए इसे रिपेयर करते हैं, क्या प्रॉब्लम है। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहो, वीडियो को लाइक कर लेना और जो चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि भाई बहुत मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। तो बैक पैनल हटा देंगे इसका, बैक पैनल खोलें, क्योंकि भाई हम जो बनाते हैं जेन्युइन बनाते हैं, हमारे पास ये सब चीज़ रिपेयर होने आती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों इसे कर लेते हैं ओपन पीछे की तरफ से। तो ओपन करने के लिए हम इसके यहाँ के जो सारे स्क्रू हैं ये खोल लेने होंगे, ये जो लगे हुए हैं आप देख सकते हो साइड साइड में, ठीक है, बीच के नहीं खोलने हैं, साइड साइड के खोलने हैं। तो चलिए मैं दोस्तों खोल लेता हूँ इनको, फिर दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे हमें सभी स्क्रू खोल लेने होंगे। दोस्तों यहाँ पे आज होली का समय है तो थोड़ा शोर शराबा होता रहता है। हम होली के दिन भी काम करते हैं क्योंकि दोस्तों काम होता है बहुत ज़्यादा, तो हमें दोस्तों करना पड़ता है। और यहाँ के आसपास के एरिया का सब हम ही करते हैं, क्योंकि और करते भी हैं तो दोस्तों सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। तो चलिए दोस्तों इसे कर लेते हैं ओपन। और हमने यहाँ पे बैक पैनल को खोल लिया है, तो अभी यहाँ पे इसको हम निकाल देते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने खोल लिया, इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मुझे कुछ जला हुआ लग रहा है। तो चलिए मैं इसे काउंटर पे लेकर आता हूँ, मेन काउंटर पे आता हूँ रिपेयरिंग वाले पे। देखिए दोस्तों हमने रिपेयरिंग काउंटर पे रख लिया और आप यहाँ पे देख सकते हैं दो रेजिस्टेंस बर्न है। वैसे तो एक बर्न है, दूसरी में धुआं चला गया। देखिए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बर्न है, ये देख सकते हैं, ये रही, ये जली पड़ी है। अब दोस्तों ये रेजिस्टेंस गई कहाँ पे, आप ध्यान दीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ, मैं समझाता हूँ ये रेजिस्टेंस गई कहाँ पे। यहाँ, यहाँ पे देखना, थोड़ा सा यहाँ पे आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा देखने में। अब देखिए यहाँ पे क्या है, मैं आपको बताता हूँ। ये जो रेजिस्टेंस लगी हुई है ना, ये, ये रेजिस्टेंस जो लग रही है ये यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच की पिन नंबर वन पे आई हुई है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इधर से दिखाता हूँ आपको, ये देखिए अब आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ देखिए, मैं थोड़ा सही तरीके से दिखाता हूँ। देखिए अब आपको थोड़ा सही तरीके से दिखाई दे रहा होगा। अब यहाँ पे ध्यान देना मेरी बात पे, यहाँ पे एक देखिए अठहत्तर जीरो पाँच लगा हुआ है, ये यहाँ पे पिन नंबर वन है, यानी कि जहाँ पे बारह वोल्ट आती है, इसकी दूसरी ग्राउंड है और तीसरी आउटपुट है जो कार्ड को जाती है, ठीक है। और यहाँ पे पिन नंबर वन तो दो तो ये खाली है, यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस नहीं लग रही और यहाँ भी कुछ नहीं लग रहा। और ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ से लग करके यहाँ पे आ रही है, यानी कि प्लस वोल्टेज पे आ रही है यहाँ पे, और यहाँ से जंपर लगा हुआ है, ठीक है। तो जो ये रेजिस्टेंस लग रही है प्लस वोल्टेज पर आ रही है, इसका जलने का क्या रीजन है, या तो अठहत्तर जीरो पाँच शॉर्ट हो गया या हमारा कार्ड जो है शॉर्ट हो गया। तो चलिए दोस्तों इसे ओपन कर लेते हैं और अभी आपको दिखाते हैं क्या कंडीशन फंसी होगी इसके अंदर। तो इस रेजिस्टेंस को हम सबसे पहले यहाँ बाहर करते हैं।
अब मैंने यहाँ पे ये तो बता दी भाई रेजिस्टेंस जल रही है, रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या है, नंबर क्या है, ये आपको बताता हूँ। देखिए जब भी हमारे अठहत्तर जीरो पाँच पे जो बारह वोल्ट से रेजिस्टेंस लगती है वो एक तरह की फ्यूज रेजिस्टेंस होती है, एक से लेकर दस ओम के बीच में लगाई जाती है। तो हम क्या करेंगे, इस रेजिस्टेंस को निकाल कर एक से लेकर दस ओम के बीच में कोई भी रेजिस्टेंस लगा देंगे, quarter watt, one watt, two watt, ठीक है। तो आप लगा सकते हैं। सबसे पहले इसे निकालना होगा और निकालने के बाद हमें ये चेक करना होगा कि भाई शॉर्टिंग तो नहीं है, क्योंकि जलने का कोई ना कोई रीजन होता है। तो इस रेजिस्टेंस को यहाँ से निकाल लेते हैं। तो ये रेजिस्टेंस यहाँ पर लगी हुई है क्योंकि भाई ये जली पड़ी है बिल्कुल, तो इसे यहाँ से हमें बाहर निकाल लेना होगा। तो ये बहुत ज़्यादा चिपकी हुई पड़ी है, तो मैं इसे यहाँ से बाहर निकाल लेता हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ भाई क्या दिक्कत है। तो भाई ये देख सकते हैं रेजिस्टेंस जो है जल के ऐसी हो रही है आपके सामने, ठीक है जी। रेजिस्टेंस खत्म है, इसको फेंक देंगे। अभी हम यहाँ पे क्या है, नई रेजिस्टेंस लगाने से पहले क्या है ना, वोल्टेज चेक करेंगे कि सारी वोल्टेज ठीक ठाक भी है नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो अब सेट को यहाँ पे एक बार ऑन कर लेते हैं जी, ठीक है जी। यहाँ पे सेट को ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद क्या किया हमने, यहाँ पे पहले वोल्टेज चेक कर लेते हैं, कोई वोल्टेज में दिक्कत तो नहीं है। तो मल्टीमीटर हमने यहाँ रखा, ध्यान देना। तो यहाँ पे आपको कैपेसिटर चेक करने हैं। देखिए यहाँ तो ट्रांसफार्मर की वोल्टेज, तो सबसे पहले ट्रांसफार्मर की चेक करते हैं। तो देखिए तेरह वोल्टेज एसी के तेरह, ठीक है, इधर और इधर भी तेरह ही आने चाहिए, तेरह चौदह आ रहे हैं। चलो कोई नहीं, लोकल ट्रांसफार्मर में ये तो चलता है, ठीक है। एक कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है, देख सकते हैं दो तार ये हैं, ठीक है। एक कैपेसिटर हमारा दूसरी लाइन पे है, रुक जाओ, देखिए अट्ठारह पे है, ठीक है, अट्ठारह वोल्टेज, ठीक है। एक कैपेसिटर यहाँ पे है और ये देखिए अट्ठारह यहाँ नहीं आएगा, अट्ठारह अट्ठारह वोल्टेज बिल्कुल करेक्ट आ रही है। उसके बाद में जो है ना अठहत्तर जीरो पाँच चेक कर लेते हैं, शॉर्ट तो नहीं है। तो ये देखिए शॉर्टिंग नहीं आ रही है। और आउटपुट में देख लेते हैं, आउटपुट में शॉर्टिंग आ रही है अच्छी खासी, देखिए फाइव वोल्ट पे शॉर्टिंग आ रही है, ठीक है ना, ये देख सकते हो फाइव वोल्ट पे शॉर्टिंग आ रही है, वन पॉइंट फोर ओम आ रहा है, ठीक है ना। अब ये देखेंगे कि भाई कार्ड में शॉर्टिंग है, कहाँ पे शॉर्टिंग है, तो कार्ड के तार हटा के देखेंगे। तो जो है ना अब हमें इसमें दो बाई दो तरह के तार लगे हुए हैं यहाँ पे। अब पता नहीं कहाँ कहाँ के, एक तो ये है कंफर्म है कि कार्ड का होगा। चलिए पहले इसी को हटाते हैं। भाई देखिए यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच की तीन नंबर पिन है, थोड़ा जूम करता हूँ, देखिए थोड़ा सा जूम करता हूँ, ध्यान देना। ये देखिए यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच है, वन टू थ्री, इस तरह तीन पिन है। तो भाई यहाँ पे एक, एक तार ये गया, एक तार ये गया। तो चलिए पहले इस तार को हटाते हैं। देखिए सेट को बंद कर लेते हैं पहले, ये ऑन है, सेट बंद कर दिया अब हमने। हमें करना क्या है अब जो है ना, अब इसमें वोल्टेज को वो मतलब शॉर्टिंग चेक कर लेनी है फिर से।
तो भाई देखिए शॉर्टिंग गली चली गई इसके अंदर से, ठीक है ना, क्लोन्स में आ रही है। मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ आपको जब दिखेगा। देखिए, ये देखिए भाई, ये देखिए शॉर्टिंग चली गई। अब ग्राउंड से इस पर चेक करता हूँ तो देखिए इस पर शॉर्टिंग आ रही है, इस पर बीप साउंड बोल रहा है। अब ये रेड वाला तार पता नहीं कहाँ गया है, देखेंगे इसको। तो ये फ्रंट पैनल पे गया होगा, वाइट है, वाइट के साथ रेड है, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, इसको वापसी यहीं लगा देंगे, वापसी यहीं लगा देंगे और हम पीछे के दो पेच लगा के फ्रंट पैनल पे जाएंगे अब, ठीक है ना। अब हम फ्रंट पैनल पे जाएंगे भाई, क्योंकि काम है फ्रंट पैनल का। तो यहाँ का काम हमारा ख़त्म, यहाँ का काम हमारा समाप्त, क्योंकि यहाँ का अभी करेंगे लेकिन पहले चेक करना होगा हमें। तो यहाँ पे हम एक दो पेच लगा के सीधा कर लेते हैं पहले, ठीक है जी। तो हमने दो पेच लगा लिए हैं, अब इसके तार हटा लेते हैं और अब हमें जाना है फ्रंट पैनल। हमने क्या कहा था, सफ़ेद वाला और लाल वाला तार, ठीक है। सफ़ेद वाला लाल वाले पे ध्यान देना है अब हमें, ठीक है। तो सफ़ेद और लाल। अब आगे हम फ्रंट पैनल पे, तो हमें ये जो है पैनल ओपन कर लेना होगा। देखिए ओपन तो आराम से होगा, शायद ये कहीं दिखा दुखो का लाए होंगे, क्योंकि यहाँ वही सीन चलता है। सफ़ेद और लाल, तो सफ़ेद और लाल तो भाई सीधा कार्ड पे गए हुए हैं इस पे हमारे यहाँ पे। वो कार्ड पे ग्लू व्लू भी लग रही है ठीक ठाक। तो इसे हम साफ कर लेते हैं। सफ़ेद और लाल हमारा सीधा कार्ड पे गया हुआ है फाइव वोल्ट पे। अब ये शॉर्ट क्यों हुआ, शॉर्ट क्यों हुआ भाई, सबसे पहले तो यही देखना होगा शॉर्ट होने का इसका रीज़न क्या है, ठीक है ना। तो यहाँ से हम जो है ना इस कार्ड को ओपन कर लेते हैं जी। तो ये तो बहुत ज़्यादा टाइट हो रहा है, यहाँ पेच वेच भी लगा हुआ है, हो सकता है ये वारसा वगैरह नहीं शॉर्ट शार्ट कर रखा हो। तो चलिए इसको यहाँ से हटा लेते हैं। थोड़ा सा वैसे से गर्म करके पहले ग्लू को भी रिमूव कर सकते हैं, जब भी हट जाएगा। तो मैं ट्राई करता हूँ, ऐसे हट जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा ग्लू लगी हुई है। तो देखिए दोस्तों हमें कार्ड तो दिख गया है, हमें इसे खोल लेना होगा, ठीक है। यहाँ से खोल लेते हैं। भाई वीडियो हमारी लंबी होती है, लेकिन जो होता है जेन्युइन होता है, कोई भी जुगाड़ वाला काम नहीं होता, आपके सामने करा जाता है, ठीक है। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर लग रहा हो, बहुत मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। आज हमारा भी, हम भी त्यौहार बना सकते हैं, पर लेकिन नहीं भाई, आपको सिखाना है, कसम खा रखे सिखाने की। तो भाई जितना ज़्यादा ज़्यादा समय निकल रहा है, समय दे रहे हैं आपको, तो प्लीज़ आप भी हमें समय दिया करो, हम भी मोटिवेट हों अगर। तो भाई देख सकते हैं लाल और सफ़ेद तार जो है यहाँ पे लगे हुए हैं, और लाल और सफ़ेद तार ही यहाँ पे लग के अब देख लेते हैं, हमने ग्लू हटा दिए हैं इससे फिलहाल, ठीक है। अब यहाँ पे शॉर्टिंग चेक कर लेते हैं, तार तो आपस में नहीं मिल रहे भाई, शॉर्टिंग वोटिंग होती है ऐसी कि भाई तार तोड़ मिल जाते हैं, कोई बात नहीं। अब जो है ना एक बार यहीं पे चेक कर लेते हैं शॉर्टिंग, देख सकते हो। अब ये बार यहीं पे चेक करते हैं, तो देखिए फुल शॉर्टिंग आ रही है। अब हम यहाँ से तार हटा लेते हैं कि ऐसा हो भाई बीच बीच में कहीं ना कहीं तार वार शॉर्ट हो गया हो। ये हटा लिया हमने तार, ठीक है, तार हटा लिया, आप देख सकते हैं। उसके बाद में अब शॉर्टिंग चेक करते हैं। तो देखिए शॉर्टिंग फुल आ रही है, मतलब फुल बीप बोल रहा है, ठीक है ना। ये देख सकते हो, दोबारा दिखाता हूँ, प्लस का प्लस पे, माइनस का माइनस पे, फुल बीप बोल रहा है। तो भाई जो है ना कार्ड हमारा शॉर्ट हो चुका है। अब इसमें जो है ना कार्ड दूसरा ही डलेगा यू. अब हमें करना क्या होगा, सबसे पहले पाँच वोल्ट इसकी बना के लाएंगे। हो सकता है अठहत्तर जीरो पाँच ज़्यादा वोल्टेज दे रहा हो, ठीक है। तो पहले पाँच वोल्टेज बना के लाते हैं। तो हमारा यहाँ तक तो भाई क्लियर हो गया कि भाई इसका जो कार्ड है वो डैमेज है, शॉर्ट है। तो यहाँ से इसको फ्रंट पैनल को जो है पैक कर लेते हैं। अब आ जाते हैं बैक पैनल पे जी, ठीक है। बैक पैनल पे फिर से आते हैं। तो बैक पैनल फिर से आए, उसके बाद हमें करना क्या है, यहाँ पे जो है ना अब पाँच वोल्टेज ओके कर देनी है हमारा रेजिस्टेंस लगा करके। रेजिस्टेंस कौन सी लगानी है मैंने बताया आपको दोस्तों, वन ओम से लेकर टेन ओम के बीच में लगा सकते हो कोई भी। तो फिलहाल जो है ना हम यहाँ पे पीछे का जो सेक्शन है वो क्लियर कर देते हैं इसका। तो उसके लिए क्या करेंगे, अब हम जो है वहाँ रेजिस्टेंस लगाएंगे जो हमने रेजिस्टेंस हटाई हुई थी। तो ये देख सकते हैं भाई, यहाँ मैंने बोर्ड को कुछ इस तरह से किया, ठीक है। अब इसका मैं रेजिस्टेंस लगा लेता हूँ। मैंने जो है ना अब यहाँ पे तीन तीन पॉइंट थ्री ओम की यानी थ्री पॉइंट थ्री ओम की एक रेजिस्टेंस ले ली। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ इसकी वैल्यू। यहाँ देखिए भाई तीन ओम के आसपास है इसकी वैल्यू। देखिए थ्री पॉइंट थ्री ओम की रेजिस्टेंस लिए, बिल्कुल करेक्ट दिखा रहा है। तो इस रेजिस्टेंस को हम यहाँ पे अब इसे लगा लेते हैं जी, ठीक है। ये मैंने वन वाट की ली है, तो आप भी लगा सकते हो वन वाट टू वाट, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने बताया था आपको दोस्तों, आपको जो है ना कम से कम आपको दस ओम तो लगानी लगानी है। तो चलिए दोस्तों इसे हम लगा लेते हैं। यहाँ पे हाथ नहीं चल रहा, हाथ चला थोड़ा सा इसे हम इस तरह से कर लेते हैं। तो हमारी जो रेजिस्टेंस है लग के दोस्तों रेडी है। अब इसमें सोल्डिंग कर लेते हैं, ठीक है ना। मतलब हाँ बेस पे सेट तो बैठ गया, कोई दिक्कत नहीं आई, परेशानी भी नहीं है, बढ़िया सेट बैठ रही है। अब इसकी सोल्डिंग मार देते हैं यहाँ पे, यहाँ इसकी सोल्डिंग मार देते हैं जी। अब हमें ये देखना है पाँच वोल्ट हमारी बनी नहीं बनी। इसकी एक्स्ट्रा लैग को कट कर लेंगे पहले तो, ठीक है जी। एक्स्ट्रा लैग कट कर लिया। उसके बाद जो है ना पहले यहाँ पाँच वोल्ट ही कंफर्म करते हैं। तो मल्टीमीटर लिया, ठीक है जी, हाँ ध्यान देना मल्टीमीटर भी, मल्टीमीटर लिया, सेट को ऑन करते हैं। कार्ड के तार लग नहीं रहे क्योंकि वो शॉर्ट है और शॉर्टिंग की वजह से ये हुका है।
तो बारह वोल्ट चेक करते हैं पहले। अट्ठारह आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बारह वोल्ट चेक करते हैं, ग्राउंड पे ग्राउंड, फाइव वोल्ट पे फाइव वोल्ट। तो फाइव पॉइंट चौवन वोल्ट आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है भाई, वोल्टेज सही आ रही है। तो चलिए अब आप कहोगे कि सर इसका कार्ड फिर फूका क्यों? तो भाई मैं बता देता हूँ, बहुत से रहते हैं उटपटांग काम करते हैं। उटपटांग कैसे? यूएसबी की जगह कुछ और लगा दिया, कोई अपना वही चेक कर रहे हैं, क्या नाम है, डेटा केबल ही लगा के बैठे हैं, क्योंकि अठहत्तर जीरो पाँच इतना हल्का होता है और वो काम क्या करता है भैया, गर्म होते ही वो वोल्टेज ज़्यादा दिक्कत करने लग जाती है उसके ऊपर उल्टी सीधी। वहाँ तो सीधी सी बात है भाई, आपका कार्ड ख़राब होना ही होना अगर वोल्टेज ज़्यादा जाएंगी। ठंडा रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं। आप कहोगे सर आप हीट सिंक लगा दो ठंडा रहेगा, तो भाई मैं आपको बता देना चाहता हूँ, चाहे आप कितनी भी हीट सिंक लगा लो, उस पर ऑलरेडी वैसे हीट सिंक लग रही है। अब वो है जब भैया ख़राब होना तो हो ही गई, मशीन नहीं चीज़ है, उसमें कुछ नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे जो लाइट का जो तार हटा हुआ था उसको लगा देते हैं वापसी, एक तार हट गया था इसके अंदर से, और इसको जो है ना पैक कर लेते हैं, क्योंकि इसमें हमारा काम ख़त्म हो गया है, जो मेन काम था वो हो चुका है इसका। तो अब जो है ना हमें कार्ड डालना है फ्रंट पैनल पे बस। तो चलिए दोस्तों, बैक पैनल से तो हमने कर दिया है बंद, अब आ जाते हैं फ्रंट पैनल पे, हमें कार्ड चेंज करना है इसका। तो इसको जो है ना सीधी तरफ से कर लेते हैं। अब इसे यहाँ हमने सीधी तरफ से कर लिया, ठीक है। अब मैं दोस्तों दूसरा कार्ड लगा के दिखाता हूँ आपको इसकी जगह, ठीक है। लाल वाला प्लस था हमारा, तो फिलहाल मेरे पास एक कार्ड रखा हुआ है, लेकिन इसमें लगेगा इस तरह का, या आप लंबे वाला भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ टेस्टिंग के तौर पे बता रहा हूँ, ठीक है ना भाई। फॉल्ट तो हमारा क्लियर हो गया, आपने देख भी लिया, और लेकिन मैं टेस्टिंग के तौर पर आपको एक बार चेक करा देता हूँ जी कि ये ठीक है नहीं है। ये कार्ड भी शायद देखना पड़ेगा, सही होना चाहिए। लगा दिया हमने कार्ड। अब जो है ना मैं सेट को ऑन करके देखता हूँ, तो यहाँ सेट को करता हूँ ऑन। तो ये देख सकते हो सेट हमारा ऑन हो चुका है, हाई लिखा हुआ आ चुका है। अब यहाँ से ऑडियो आउटपुट भी दे सकते हैं आप, लगा कोई सा भी रखते हो भाई, यही है जो यहाँ पे है ना, जो इसमें कार्ड लिखा वही लगाओ तो बहुत अच्छी बात है, मिल जाता है, वही लंबे वाला कार्ड लग जाता है। देखिए ऑडियो भी सही है, ये देख सकते हो। तो भाई सिर्फ हमारे कार्ड की दिक्कत थी और हमारा कार्ड इसमें डलते ही बिल्कुल सेट हमारा रेडी है। पहले इसमें फ्रंट पैनल पे देखिए कोई लाइट भी नहीं आ रही, तब देख सकते हैं लाइट भी आ रही है, देख सकते हो, ठीक है। पहले कोई लाइट भी नहीं आ रही थी और अब हमारा सिस्टम बिल्कुल ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, बस कार्ड डलेगा और हमारा सिस्टम बिल्कुल रेडी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.